So hello everyone, welcome to Abhimanyu IAS, जिसकी 2200 प्लस सिलेक्शंस हैं और 25 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है इस फील्ड में। जहाँ का बच्चा CSAT से तो बिल्कुल नहीं डरता, because यहाँ पे CSAT एक अलग तरीके से करवाया जाता है, एक मॉडरेटेड तरीके से करवाया जाता है और CSAT के डर को ख़त्म कर दिया जाता है, because conceptually buildup किया जाता है बच्चों को। वो आउटडेटेड मेथड्स अब नहीं करवाते हम, वो आउटडेटेड मेथड नहीं करवाते, हम नए मेथड से क्वेश्चंस को करते हैं और वो आपको लेक्चर्स में दिख भी रहा होगा। अब 2023 के CSAT के बाद और भी प्रश्न उठने लगे कि क्या 2024 का जो CSAT है और मुश्किल आएगा, क्या और कोई कैसे करेंगे इसको। तो यही क्वेश्चंस का जवाब abhimanu IAS ने ढूंढा और एक अर्ली CSAT बैच को स्टार्ट किया, जिसमें स्टूडेंट्स शुरू से बिल्कुल बेसिक से CSAT का सारा सिलेबस कवर करेंगे, वो भी 180 प्लस लेक्चर्स के साथ। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, 180 से ज़्यादा डेडिकेटेड लेक्चर्स है इसके अंदर। मेंटरशिप लेक्चर्स भी हैं आपके, आपके प्रीवियस ईयर लेक्चर्स भी हैं और आपके लाइव सेशंस भी है, रिकॉर्डेड सेशन भी, सब कुछ है। देखना चाहोगे? पक्का है ना? चलो आपको दिखाई देता हूं अभी मैं। That is the course detail, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा स्टूडेंट्स। क्लियर? इसमें क्या है, CSAT new batch course detail है आपके पास। टाइमिंग रहेगी आपकी, ये वीकली 4 दिन का बैच है पक्का, ठीक है। वीक में चार, 3 से 4 क्लासेस होती हैं आपकी, जिसके अंदर टाइमिंग है आपकी 3 से 4.5 डेली। उसके बाद आपके पास 30 मिनट्स का हर क्लास में आपको मिल रहा है डाउट सेशन क्लास के बाद, कि जो पिछली क्लास में आपने किया या उससे पिछली क्लास में आपने किया, क्या उसमें कोई डाउट है? क्लियर? सो ये सब आपको डेडिकेटेडली मिल रहा है। क्लियर? नेक्स्ट क्या है आपके पास? नेक्स्ट है टोटल लेक्चर्स कितने हैं इसमें? टोटल भी है 180 प्लस लेक्चर्स, 180 से ज्यादा लेक्चर्स मिल रहे हैं इसमें आपको। अब 180 से ज्यादा लेक्चर किस रो में मिल रहे हैं आपको देखिए, 50, ये 90 जो लेक्चर्स है ना, ये आपके लाइव क्लास के जो लेक्चर्स हैं, जो आपकी बैच चल रहा है, जिसके अंदर आपके पास 50 क्वांट के लेक्चर्स है, 25 लॉजिकल के और 15 इंग्लिश के लेक्चर्स मिलेंगे आपको। ठीक है, ये आपके पास किस रूप में अवेलेबल है? ये आपके पास ऑनलाइन Offline दोनों मोड में अवेलेबल है। अब फायदा क्या है इसका?
जैसे कोई बच्चा कॉलेज जाता है, कोई आ, किसी वजह से लगा नहीं पाया तो रिकॉर्डेड सेशन आप बाद में देख सकते हैं। आपको इसके अंदर पंद्रह प्रीवियस लेक्चर्स मिल रहे हैं, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन मिल रहे हैं फिफ्टी प्लस और लाइव मेंटरशिप सेशंस मिल रहे हैं आपको थर्टी प्लस। सो इसकी कोर्स की डिटेल जो कुछ भी है सब आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Clear? So please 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 इस लेक्चर को लाइव देखिए, बड़ा मजा आता है, बहुत मजेदार लेक्चर्स होते हैं, बड़ा मतलब एक अलग एक्सपीरियंस होता है। Because CSAT का डर निकालने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। और ये जो पचास क्वांट के लेक्चर रखने का क्या रीजन है, क्या रीजन है? रीजन यही है कि जो भी डर है वो निकल जाए। एप्टीट्यूड से बच्चे डर रहे हैं, यही डर तो निकालना है मुझे। क्लियर? चलिए, तो आप कॉल भी कर सकते हैं, कोई क्वेरी हो आपके पास nine five one triple seven one six five one पे कॉल भी कर सकते हैं और जुड़ सकते हैं abhimanu ias के साथ CSAT कोर्स में। क्लियर? और लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। चलिए, आज हम करने वाले हैं बेटा simplification part one top five, because simplification के भी अच्छे खासे क्वेश्चन आ रहे हैं हमारे पास। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन क्या है और ये है आपका CSAT 2019 का प्रश्न। क्वेश्चन क्या दिया, Rakesh and Rajesh together brought ten balls and ten rackets. तो आपके पास टेन बॉल्स हैं और टेन रैकेट्स हैं। ठीक है बेटा, Rajesh spend thirteen hundred and Rajesh Rakesh जो है उसने कितना स्पेंड किया, थर्टीन हंड्रेड, और राजेश ने कितना स्पेंड किया, फिफ्टीन हंड्रेड। ठीक है बच्चों, if each racket cost three times ball, अगर मैं रैकेट की बात करूं और बॉल की बात करूं, ईच रैकेट कॉस्ट थ्री यानी थ्री पी रेशो पी कर लूं इसे मैं, कि अगर बॉल मेरे पास पी की है तो रैकेट कितने का, थ्री पी का। देखो टोटल अमाउंट कितना मैंने स्पेंड किया, टोटल अमाउंट कितना हुआ, थर्टीन हंड्रेड प्लस फिफ्टीन हंड्रेड यानी कितना, ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, अगर मेरे पास एक बॉल दस रुपए, एक बॉल पी रुपए की है तो दस बॉल कितने की होगी, दस पी की। एक बॉल, एक रैकेट तीन पी का तो दस रैकेट कितने होंगे, थर्टी पी। इसका मतलब टोटल जो मेरे पास amount in terms of P आ गया वो कितना आ गया, thirty P plus ten P, forty P आ गया। यानी मैं यहां से क्या कह सकता हूं कि फोर्टी पी की वैल्यू कितनी है मेरे पास, ट्वेंटी एट हंड्रेड। सो पी की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, पी की वैल्यू की सत्तर। अब मुझसे क्या पूछा जा रहा है? प्राइस ऑफ रैकेट, रैकेट कितने का था? थ्री पी का, यानी थ्री इंटू सेवेंटी यानी कितना? दो सौ दस, यानी option number C is the right answer of this brilliant question. तो दो हज़ार उन्नीस CSAT से जबरदस्त क्वेश्चन था जो हमने रेशो मेथड से किया है बिना किसी दिक्कत के। तो ऐसे ही कोर्स में भी ऐसे किया गया, जाएंगे तो वहां पे आपको डेमो वीडियोस भी हैं पांच, वो भी आप इंजॉय कर सकते हैं। क्लियर? <coughs> देखिए, the sum of income of A and B is more than, ये है आपके पास CSAT 2018 से प्रश्न। The sum of the income of A and B is more than that of C and D together, यानी अगर मैं बात करूं ए जमा बी, इसकी इनकम किससे ज्यादा बेटा? सी प्लस डी से, ठीक है। The sum of income of A and C is same as that of B plus D, यानी ए प्लस सी बराबर है किसके? बी प्लस डी के। ये दो चीजें मुझे दी गई हैं, क्लियर है। Moreover A earn half as much as sum of income of B and D, यानी ए की अगर मैं बात करूं और बी और डी की बात करूं, sorry B plus D not B ratio D, मैं बी प्लस डी की बात करूं, इसका मतलब अगर बी और डी के पास टू अमाउंट था तो ए के पास क्या था? वन अमाउंट था। बिकॉज अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन मुझे क्या बोला गया कि बी और डी का अमाउंट डबल है, ऐसे ही आप कह सकते हो ए का अमाउंट हाफ है बी प्लस डी से। इसका मतलब अगर बी प्लस डी यहां पे दो था, ट्राई टू सॉल्व दिस, अगर बी प्लस डी यहां पे दो था तो ए प्लस सी भी दो होना चाहिए, क्योंकि दोनों बराबर दिए मुझे, इजंट इट? यस। दूसरी बात देखो, इसका मतलब अगर ए यहां पे वन है तो डेफिनेटली सी भी वन होगा, यानी यहां से मुझे क्या पता चला A is equal to C is equal to one. ये मेरे पास एक बात आ चुकी है, ये बस समझ के चलो, ठीक है। Moreover A earns half as much as income as B and D, whose income is the highest. अब बताओ किसकी इनकम सबसे ज्यादा होगी। देखो एक बात बताओ, <coughs> मेरे पास A plus B greater than C plus D है। देखो अगर मैं कहता हूं कि ए और सी बराबर है तो क्या बी ग्रेटर देन डी होगा? इसको कैपिटल डी ले लो, कुछ और ना लगे आपको। अगर ये बराबर तो डेफिनेटली जो बी का अमाउंट है वो डी के अमाउंट से ज्यादा होगा, ठीक है। देखो बी प्लस डी कितना, दो है। अगर बी डी से ज्यादा है, बी और डी से ज्यादा है, तो डेफिनेटली अगर ये मैं 1.1 भी ले लूं या 1.01 भी ले लूं तो डेफिनेटली जो मेरा बी है वो सबसे बड़ा होगा। मुझे अमाउंट नहीं पता बी का कितना है, बट यहां से ये मैं बता सकता हूं कि बी सबसे बड़ा होगा। क्लियर? काफी अच्छा क्वेश्चन था ये। प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए।
चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है मेरे पास। <coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ये है आपके पास CSAT 2016 का question. A class start at 11 A M and last till two, uh, two, two twenty seven P M, यानी 11 बजे स्टार्ट हुई और दो बज के सत्ताईस मिनट में खत्म हुई। 4 periods of equal duration are held during this interval. After every period a, uh, a rest of 5 minutes is given to the student. The exact duration of each period is. देखिए क्वेश्चन इज दैट 11 बजे से दो में दो बज के सत्ताईस मिनट, यानी तीन बज के सत्ताईस मिनट हो गए, सॉरी तीन घंटे सत्ताईस मिनट, मतलब टोटल ड्यूरेशन, यानी ये कितना हो गया 180 प्लस 27, यानी 207 मिनट हो गए। क्या ये 207 मिनट हो गए? एग्जैक्टली दीज आर 207 मिनट्स। अब देखो मेरी बात सुनो, चार मेरे पास अलग-अलग, मतलब चौथे पीरियड के बाद मेरी छुट्टी हो जाएगी। अच्छा लास्ट वाला चार हो गए, यहां पे भी 5 मिनट का गैप, यहां पे भी 5 मिनट का गैप और यहां पे भी 5 मिनट का गैप, यानी टोटल गैप कितना, 15 मिनट हो गया। टोटल गैप 15 मिनट हो गया। इसका मतलब दो, 207 में से 15 माइनस कर दो, कितना हो गया, यानी जो 4 लेक्चर की ड्यूरेशन एक्चुअली वो 192 मिनट रही होगी, यानी 4 लेक्चर 192 के, तो एक लेक्चर कितने का, 192 डिवाइडेड बाय 4, यानी कितना हो गया 48 minutes. Option number A is the right answer of this question. Question number A बिल्कुल सही आंसर इसका। डन। छोटा सा क्वेश्चन था बट CSAT में 2016 में पूछा गया। चलिए जी, ये भी 2016 का ही क्वेश्चन है। In aid of charity every student in a class contributes as many rupees as the number of student in that class. With the additional contribution of 2 rupees by one student only, the total collection is rupees 443. Then how many students are there in the class? Smart question है, स्मार्ट क्वेश्चन है। बच्चे कहाँ पे इसमें गलती करते हैं बताऊंगा। देखो मैंने माना, वो कहता है in an aid of charity every student in the class contributes many rupees as number of student. इसका मतलब अगर मैंने नंबर ऑफ स्टूडेंट एक्स माने तो मनी भी कितनी होगी, एक्स होगी। तो टोटल मनी कितनी आई मेरे पास, एक्स इंटू एक्स यानी एक्स का स्क्वायर, ये समझने वाली बात है, ठीक है। अब वो कह रहा है कि अगर with the additional contribution of rupees to only one student, अब यहाँ पे बच्चे गलती क्या करते हैं, वो हर एक स्टूडेंट को दो रुपए दे देंगे। भाई क्यों, क्यों दे दोगे भाई दो रुपए? क्वेश्चन ने बोला है सिर्फ एक स्टूडेंट को, एक स्टूडेंट को दो रुपए, इसका मतलब कितना हो गया 443 माइनस ऑफ टू यानी कितना 441, इसका मतलब एक्स के इज इक्वल टू कितना 441, एक्स कितना आ गया रूट ऑफ 441 यानी कितना 21। Option number B is the right answer of this question. Clear? So kindly like, share and subscribe that channel. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा हूं मैं। चलिए ये है आपके पास CSAT 2020। <coughs> इस क्वेश्चन को ना बड़े सारे तरीकों से करवा गया एक्स वाई लेके, बट अपन अपने तरीके से करेंगे। देखो क्या दिया, the vessel full of weight, water weight 40 KG, if it is one third filled its weight becomes 20 KG, what is the weight of the empty vessel? शानदार प्रश्न, शानदार बेटा, शानदार, शाबाश। करो इस क्वेश्चन को। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, vessel full of water weight 40 KG. इसका साफ साफ मतलब ये है कि एक मतलब अगर आप वेसल प्लस वाटर की बात करो 40 केजी, उसने वेसल के साथ वाटर का वेट 40 केजी बताई। बच्चे यहां गलती करते, if it is one third filled it weight becomes 20 KG. देखो मेरी बात सुनो, अगर मैं vessel plus one by third of water, देखो जो 20 केजी है ये एक्चुअली में क्या है, एक तो वेसल हो गया प्लस उसमें वन थर्ड वाटर है। जैसे ये वेसल है अगर पूरा भरा हुआ है 40 केजी है, अगर वन थर्ड भरा हुआ है तो 20 केजी है। इसका मतलब है जो टू बाय थर्ड बचा ये वाटर होगा is equal to 20 KG. अगर इन दोनों इक्वेशनों को आप ध्यान से देखो, वेसल वेसल कांस्टेंट है, इसको माइनस करोगे कितना आएगा 20 केजी है, 20 केजी क्या हुआ two by third part of water, two by third part of water is how much 20 KG. तो टोटल वाटर कितना होगा आपके पास, वाटर कितना होगा आपके पास 30 केजी। अगर वाटर 30 केजी है तो 40 में से 30 के कितना बचा, क्योंकि मैंने शुरू में क्या बताया था आपको, वेसल प्लस वाटर 40 है, अगर आपके पास 10 केजी निकल गया तो कितना बचा, ऑप्शन नंबर है 10 केजी, थर्टी सॉरी 30 निकल गया कितना बचा 40 में से, तो बचा आपके पास 10 KG is the right answer. Clear? So ये थे आज के 5 बेहतरीन प्रश्न जो हमने बिना किसी दिक्कत परेशानी के किए हैं। तो प्लीज, और Simplification के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन थे, तो प्लीज वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। क्लियर?
चलिए next is micro courses. Micro courses बच्चों abhipedia का या abhimanu ias का बोलिए एक नया कॉन्सेप्ट है जिसमें मैं पूरा कोर्स ना करके सिर्फ और सिर्फ एक छोटे से टॉपिक को भी परचेज कर सकता हूं, जैसे आपका नंबर सिस्टम Simplification हो गया, एलसीएम एचसीएफ हो गया, कि आप सिर्फ उतना ही पे करें जितना आपको करना है। जैसे मैं बताता हूं आपको, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा स्टूडेंट्स। चलिए <coughs> चलेंगे हम choose exam civil services set, ठीक है। चलिए देखिए सारे कोर्सेज है, सब्सक्रिप्शन है, टेस्ट कोर्सेज और Micro Courses है। देखिए आप यहाँ पे टेन डिजिट का मोबाइल नंबर डालेंगे, कॉल मी व्हाट्सएप, और यहाँ पे जब आप जाएंगे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अदरवाइज जैसे ही आप csat के पेज पे जाएंगे ऑटोमेटिकली मिल जाएगा, इसे भी आप ज्वाइन कीजिए, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा आपको। डन। देखिए जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात की जाए, <coughs> क्या आपके पास पूरा बंडल थ्री थ्री सिक्स वन का है। डोंट बाय, मैं खुद कह रहा हूँ मत बाय करो, बिकॉज जो चाहिए वो करेंगे ना यार। जैसे नंबर सिस्टम है, बाईस परसेंट क्वेश्चन आते हैं आपके पास, बाईस परसेंट क्वेश्चन है, टेन लेक्चर्स हैं, नो वेब नोट्स है और four twenty one multiple choice question है, सिर्फ और सिर्फ थ्री ट्वेंटी फोर रुपीज़ में। अगर ध्यान से देखोगे ना, बत्तीस रुपए का एक लेक्चर पढ़ रहा हूँ, एक घंटे से ज़्यादा का वीडियो है, और आपके पास four twenty one multiple choice question भी है। इन क्वेश्चंस का फायदा क्या है, what why this question are beneficial. एक तो आपके प्रीवियस ईयर खत्म हो गए इसमें। दूसरी बात, जब आप फोर ट्वेंटी वन दोगे ना, आप क्या कर सकते हो, आप इनको बंडल बना के भी दे सकते हो कि पच्चीस पच्चीस तीस तीस क्वेश्चन का सेट बनाइए और टेस्ट दीजिए। सेम वैसे टेस्ट बनेगा जैसे UPSC CSAT का आप लोग टेस्ट देते हो। क्लियर? सो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और हर चैप्टर का ऐसी, और यहाँ पे छह मिनट का आपको ट्रायल भी दिया जा रहा है कि आए तो लीजिए पसंद, मत आए तो मत लो, खुला चैलेंज है भाई, ठीक है। जैसे Simplification है पंद्रह परसेंट एक सौ चौदह रुपये का चार लेक्चर्स, नेक्स्ट है परसेंटेज नौ, परमुटेशन कॉम्बिनेशन नौ, ऐसे करके हर एक चैप्टर का लाइनअप किया हुआ है कि कितने परसेंट प्रश्न किस चैप्टर से पूछे गए हैं पिछले सालों में। तो ये डाटा सिर्फ हमारे पास है, बिकॉज यहाँ पे कुछ खास है, यहाँ पे कुछ अलग है। क्लियर? सो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.